आज के इस गांव के blog में आपका स्वागत है। आप मेरे पीछे देखिए, आप जहां भी देखेंगे आपको सिर्फ धान का ही खेत नज़र आएगा। ये जो आप धान देख सकते हैं ये गर्मा धान है जिसकी कटाई अभी हो गई है और ये जो धान है इसकी कटाई लगभग छः महीने बाद होती है। तो आपको इस वीडियो में दो दो चीज़ देखने को मिल रहा है। एक है इधर जिसका कटाई अभी होना बाकी है और एक दूसरे पीछे मेरे आप देख सकते हैं जिसका कटाई हो गया है। तो ये बहुत ही अमेजिंग पल है क्योंकि आपको रोड को दोनों साइड दो धान है। आप देखिए ये जो अभी आप धान देख सकते हैं ये पीछे है मेरे, ये अभी कटाई इसका नहीं हुआ है और इसका कटाई अभी होना बाकी है। तो ये बहुत ही अमेजिंग चीज़ है कि एक ही समय पे एक ही खेत में एक ही पौधा है, लेकिन नस्ल अलग होने की वजह से जो उसका कटाई है वो अलग-अलग समय पे होगा। तो ये है दोस्तों मेरा प्यारा सा गांव का प्यारा सा खेत। आप देखिए इसका कटाई हो गया है जिसको भोजपुरी में गर्मा धान बोला जाता है और वो अभी तक लगा हुआ है। देखिए दोनों धानों के बीच में सब जगह हरियाली है और ये पीला सा धान है जिसका खेती एक ही साथ हुआ था, लेकिन ये नब्बे दिन में बन के तैयार हो जाता है और ये जो ग्रीन वाला है इसको तैयार होने में कम से कम छः महीने का समय लगता है। तो मैंने पिछले शॉर्ट वीडियो में बताया था कि एक आपको blog बनाऊंगा डिटेल्स अपने गांव के धान के खेत का। तो आप देखिए मेरे धान यही है गांव का धान का खेत जिसकी रोपाई आज से छः महीने पहले की गई थी और छठ बाद इसका कटाई भी होगा। और यही धान है जिसका एक्सपोर्ट बहुत बड़े पैमाने पे किया जाता है और इसको भी बहुत बड़े पैमाने पे खाया भी जाता है। और बारिश होने की वजह से जो खेतों में पानी है वो भी लग गया है, जो कि बहुत अच्छी बात है। और पानी जैसे जैसे बढ़ता है वैसे वैसे खेत का नमी भी बरकरार रहता है। तो आपको नीचे कमेंट में बताना है कि भारत में सबसे ज़्यादा धान का प्रोडक्शन कौन सा स्टेट करता है, नीचे कमेंट में बताइए और सही आंसर मैं आपको वीडियो के अंत में दे ही दूंगा। तो ये आप पीछे मेरे देख सकते हैं बहुत ज़ोर से बारिश हुई थी, हुई थी। आज कल इतना बारिश हो रहा है ना कि मैं आपको बता नहीं सकता। और मानसून पता ना आजकल कितना खुश है कि जब से मानसून आया है अभी तक, अब ठंडी आने वाला है, लगातार बारिश हो रहा है। तो इस साल एक भी ना इलेक्ट्रिक मोटर और ना ही डीजल वाला मोटर का यूज किया गया है पानी के पटवन के लिए, मतलब सारा पानी बरसात के पानी से हो गया। आप देखिए इसमें बहुत सारा जो खेत है उसमें बहुत सारा पानी लग जाता है, जिस वजह से इसमें आप मछली भी पाल सकते हैं। तो ये जो खेत है इसमें बहुत सारी मछलियाँ भी होती है जिसका बहुत सारा लोग निकाल, तो ज़्यादातर जो लोग हैं वो अपना खेत से काम करके चले गए हैं। लेकिन अभी जो सीज़न है वो गर्मा धान के कटाई का सीज़न है। तो जितना आपको किसान अभी आप पीछे देखे थे वो सारे लोग अभी गर्मा धान के कटाई में लगे हैं। वहाँ हाईवे पे, हाईवे होने की वजह से फ़ायदा ये होता है कि जब खेतों में बहुत सारा पानी लग जाता है तो रोड पर आप उस धान को लाइए, उसको काटिए और वहीं थ्रेसर से उसका आप थ्रेसरिंग भी करा लीजिए। तो मैंने थ्रेसर पर भी एक डिटेल वीडियो बनाया है। और ये धान आज से तीन महीने पहले इसका कैसे रोपाई हुआ था, कैसे कटाई हुआ था, उस पर भी मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है।
उसको आई बटन में मैं रख दूंगा, आप देखिएगा। मैंने हर एक स्टेप बताया है कि कैसे धान के बीज को खेत से निकाला जाता है, खेत को कैसे तैयार किया जाता है, फाइनली कैसे रोपनी होता है। तो वो वीडियो मैं जब इसका धान का रोपनी चल रहा था तब मैं बनाया था और फाइनली आप देखिए तीन चार महीने उसका रिजल्ट ये है। तो आप उस वीडियो को जाकर देख सकते हैं। ये जो देख सकते हैं ये बहुत सारा इसमें पानी का धारा आया है, इसमें बहुत सारा पानी है, बरसात के पानी से हुआ है। उसमें बहुत सारी मछलियाँ भी है, जिस मछलियों को पकड़ के लोग अपना ले भी जाता है। तो ये पूरा खेत है, इसमें दो तरह का भी फार्मिंग होता है, मछली भी पालता है लोग और धान का खेती भी हो जाता है, क्योंकि धान की खेती में आपको पता होना चाहिए बहुत पानी का यूज होता है। एक धान, एक के जी धान उगाने में लगभग पाँच हज़ार लीटर पानी का यूज होता है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि धान को सालों भर पानी की ज़रूरत पड़ता है, जिस वजह से इसमें मछलियाँ ऑटोमेटिक आके पलनी शुरू हो जाती है, जिसे लोग निकाल के उसको फिशिंग भी करता है। तो यही है सिंपल दोस्तों धान का खेती। आप जहाँ तक आपका नज़र जाएगा सिर्फ वहाँ धान का ही खेत है। आप देखिए हज़ारों हेक्टेयर में सिर्फ धान का खेती है। तभी तो अपने देश का इतना जो अरबों की जनसंख्या है उसका पेट भरा जाता है और भारत सरकार इस धान को एक्सपोर्ट भी करती है। तो यही है फूड फैक्ट्री, आप इसे फूड फैक्ट्री भी बुला सकते हैं। मेरे पीछे आप देख सकते हैं ये पुआल है, जो पिछले धान का जो कटाई हुआ था उसमें इसको रख दिया गया था और ये जो पुआल है अभी सड़ के मतलब ऑर्गेनिक खाद बन गया है और जिसका जो लिक्विड है खेत में जाता है। तो जो पुआल होता है बहुत यूजफुल होता है, वो जैसे जैसे सड़ता है वैसे वैसे वो ऑर्गेनिक खाद बन जाता है। तो बहुत सारा किसान है जो पुआल को जला देता है, जिसके वजह से मिट्टी का जो उर्वरक शक्ति है वो कम तो हो ही जाता है, लेकिन कुछ जो किसान है उसको खेत में ही छोड़ देता है और वो सड़ता है तो बहुत ही ज़्यादा ऑर्गेनिक खाद बनता है। तो देखिए मेरे पीछे ये जो आप देख सकते हैं ये पुआल ही है जिसको छोड़ दिया गया है और ये इसका जो भी लिक्विड है वो खेत में जा रहा है। तो बहुत सारा ऐसा किसान है जो पुआल को जलाते नहीं है, उसको बस रख देते हैं खेत के किनारे और जैसे जैसे सड़ता है तो जो भी उसका उर्वरक शक्ति है वो खेत में चला जाता है और एक वर्मी कंपोस्ट का निर्माण करता है, जिस वजह से धान का जो पैदावार है वो और बहुत तेज़ी से बढ़ने लगता है। तो दोस्तों हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट में बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, उसे दूर दूर तक शेयर करिए। आप हमको इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, मेरा आईडी है Kunal Earth, आप सर्च करेंगे तो मेरा आईडी आएगा। धन्यवाद हमारा वीडियो देखने के लिए।